हेलो दोस्तों, Exam Study Classes में आपका एक बार फिर से स्वागत है। आज की जो वीडियो है, आज उस वीडियो में आज हम करंट अफेयर के बारे में चर्चा करेंगे और करंट अफेयर में हम देखने वाले हैं जुलाई का करंट अफेयर और जुलाई में भी इकतीस से लेकर के सॉरी इक्कीस से लेकर के इकतीस जुलाई तक का जितना भी करंट अफेयर है हम उसे कवर करने वाले हैं। और इसमें महत्वपूर्ण पचास प्रश्न देखेंगे हम। अब से पहले की जो वीडियो थी हमारी एक से बीस सॉरी एक से दस और ग्यारह से बीस, ठीक है, दो वीडियो थी, ये दोनों पार्टों में अलग अलग दो पार्टों में हमने इसको पब्लिश किया था और आज ये जुलाई महीने का तीसरा पार्ट है। आगे बढ़ने से पहले यदि आप हमारे इस चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें, चैनल पर सब्सक्राइब जरूर कर दें। देखिए, वीडियो बनाने में या जितनी भी मेहनत होती है ना, और फिर उनको रिकॉर्ड करना, उसकी एडिटिंग करना काफ़ी समय लगता है और उसमें मेहनत भी होती है। तो आपसे एक रिक्वेस्ट है, ये हम्बल रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कर दें और साथ-साथ अपने दोस्तों को शेयर करें, जहाँ कहीं भी आप हैं उन सभी में आप इसको सब्सक्राइब शेयर भी करें, लाइक करें। और साथ ही यदि आपको कोई सुझाव देना है, यदि आपको कोई वीडियो में कोई कमी दिखती है तो प्लीज़ कमेंट करके भी उसे बताएं। तो चलिए फिर शुरू करते हैं। आज के हम इकतीस इक्कीस से लेकर के इकतीस जुलाई तक का जितना भी करंट अफेयर है उस करंट अफेयर को कवर करने वाले हैं। चलिए पहले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। तो पहला प्रश्न है, देखिए, किसे आई ए I F F पुरुष फुटबॉलर ऑफ द ईयर दो हज़ार बीस और इक्कीस पुरस्कार मिला है? तो फुटबॉल पुरुष फुटबॉलर ऑफ द ईयर दो हज़ार बीस इक्कीस का जो पुरस्कार मिला है ये किसको मिला है, किसे दिया गया है? तो ये संदेश झिंगन को दिया गया है। याद रखेंगे, संदेश झिंगन। वहीं बात कर लें हम पुरुष के साथ में महिला के लिए, तो महिला फुटबॉलर कप, ठीक है, महिला फुटबॉलर ऑफ द ईयर दो हज़ार बीस और इक्कीस जो मिला है ये बाला देवी को मिला है। ठीक है, दोनों को याद रखेंगे, संदेश झिंगन पुरुष में और महिला में बाला देवी को। ठीक है, दोनों को याद रखेंगे। अगला क्वेश्चन, भारत के सबसे उम्र दराज छात्रा भगीरथी अम्मा का कितने वर्ष की उम्र में निधन हुआ है? तो भगीरथी अम्मा सबसे उम्र दराज छात्रा हैं और सबसे उम्र दराज छात्रा क्यों हैं? क्योंकि इन्होंने एक सौ पाँच वर्ष की उम्र में, ठीक है, एक सौ पाँच वर्ष की उम्र में पढ़ने का इनका मन हुआ और कक्षा जो राज्य साक्षरता मिशन, ठीक है, राज्य साक्षरता मिशन के अंतर्गत, मिशन के तहत ये चौथी कक्षा में, ठीक है, फोर्थ क्लास में की कक्षा के जो समकक्ष कक्षा है उस समकक्ष कक्षा को इन्होंने पास किया। और यही नहीं चौहत्तर परसेंट, ठीक है, चौहत्तर पॉइंट सॉरी चौहत्तर पॉइंट फोर परसेंट मार्क्स ला करके इन्होंने इस परीक्षा को पास भी किया। और 105 वर्ष की उम्र में इन्होंने चौथी क्लास में की जो समकक्ष कक्षा होती है उस कक्षा को इन्होंने पास किया, तो इसलिए ये चर्चा में रही। और साथ ही साथ नरेंद्र मोदी ने अपने मन की बात में इनका जिक्र किया था कि पढ़ने की कोई उम्र नहीं होती, तो इन्होंने 105 वर्ष की उम्र में पढ़ना शुरू किया। और साथ ही इनकी जो मृत्यु हुई है वो 107 वर्ष की उम्र में इनकी डेथ हो गई और ये केरल की रहने वाली हैं, ठीक है, याद रखेंगे 107 वर्ष की हैं और ये केरल की रहने वाली हैं। क्वेश्चन नंबर अलग नेक्स्ट है 103, क्योंकि 100 क्वेश्चन हम इसमें पार्ट वन में एक वन से 50 और सेकंड पार्ट में 51 से 100 तक देख चुके हैं और इस पार्ट में 101 से 150 तक क्वेश्चन हम देखने वाले हैं। तो 103 है, किस राज्य की पुलिस द्वारा हाल ही में पिंक प्रोटेक्शन परियोजना को लॉन्च की गई है? तो पिंक प्रोटेक्शन जो परियोजना है इसको जो लॉन्च किया गया है वो केरल राज्य के द्वारा ही जारी किया गया है, लॉन्च किया गया है केरल राज्य के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मिस इंडिया यूएसए 2021 का जो खिताब है हाल ही में किसने जीता है? तो मिस इंडिया यूएसए 2021 का जो खिताब जीता है ये वैदेही डोंगरे ने जीता है, याद रखेंगे वैदेही डोंगरे। नेक्स्ट क्वेश्चन, स्वर्ण रेखा सिंचाई परियोजना हाल ही में किस राज्य में शुरू की गई है? तो स्वर्ण रेखा जो सिंचाई परियोजना है उसे किस राज्य में शुरू किया गया है? तो ये इसका जो सही आंसर होगा होगा उड़ीसा होगा। तो उड़ीसा राज्य में इस परियोजना को हाल ही में प्रारंभ किया गया है। क्वेश्चन नंबर 106 है, टोक्यो ओलंपिक 2020 में भारोत्तोलक, ठीक है, भारोत्तोलक मीराबाई चानू ने हाल ही में कौन सा पदक जीता? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो भारोत्तोलक है मीराबाई चानू, इन्होंने टोक्यो ओलंपिक में भाग लिया और अपना एक पदक जीता, पदक हासिल किया। तो कौन सा पदक लिया इन्होंने? इन्होंने लिया रजत पदक, ठीक है, रजत या सिल्वर पदक इन्होंने हासिल किया। तो सही आंसर रजत पदक। चलिए क्वेश्चन नंबर 107 पर देखते हैं। तो किस देश की खिलाड़ी हैं यांग कियान ने टोक्यो ओलंपिक का पहला स्वर्ण पदक जीता है? टोक्यो ओलंपिक हो रहे हैं तो उसमें जो पहला स्वर्ण पदक जीता है वो किसने जीता है? तो जीतने वाले हैं यांग कियान है, लेकिन ये किस देश की रहने वाली हैं? तो ये देश की रहने वाली हैं, चीन की रहने वाली हैं, ठीक है, चीन की अगला क्वेश्चन, किस राज्य की सरकार ने शिक्षा के क्षेत्र में आपदा प्रबंधन को अनिवार्य विषय बनाने की घोषणा की है? तो आपदा प्रबंधन को एक कंपलसरी सब्जेक्ट बनाने के लिए जो शिक्षा किस राज्य सरकार ने पहल की है, ये घोषणा की है, तो ये उड़ीसा राज्य के द्वारा की गई है। ठीक है, उड़ीसा राज्य के द्वारा की गई है। सही आंसर इसका उड़ीसा होगा, उड़ीसा। ठीक है, चलिए क्वेश्चन 109, उत्तर प्रदेश राज्य के किस जनपद में हाल ही में सैनिक स्कूल की आधारशिला रखी गई है? तो उत्तर प्रदेश का एकमात्र जनपद होगा जिसमें सैनिक स्कूल खोला गया है, खो, खोलने की घोषणा की गई है, उसकी आधारशिला भी रखी गई है मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ के द्वारा। तो ये कौन सा जिला है, जनपद है उत्तर प्रदेश का? तो ये उत्तर प्रदेश का कौन सा जिला है? ये उत्तर प्रदेश का है गोरखपुर जिला। ठीक है, गोरखपुर जिला है ये। तो गोरखपुर जिले में सैनिक स्कूल की एक आधारशिला रखी गई, वहाँ पर एक सैनिक स्कूल स्थापित किया जाएगा। क्वेश्चन नंबर 110, जी ट्वेंटी पर्यावरण मंत्रियों की बैठक हाल ही में कहाँ आयोजित की गई की जाएगी? तो जी ट्वेंटी की जो पर्यावरण मंत्रियों की बैठक है वो हाल ही में कहाँ पर आयोजित? यही तो इटली में की गई। ठीक है, इटली में। और इटली में भी कहाँ की गई? ये नेपल्स में। ठीक है, इटली के नेपल्स में, इटल नेपल्स शहर है, इस शहर में इसको आयोजित किया गया। क्वेश्चन नंबर 111, पेगासस जासूसी मामले की जांच के लिए न्यायिक आयोग बनाने वाला पहला राज्य कौन सा है? तो न्यायिक आयोग बनाने वाला पहला राज्य है, तो ये पहला जो राज्य है ये कौन सा है? ये पश्चिम बंगाल होगा। सही आंसर इसका होगा पश्चिम बंगाल। क्वेश्चन नंबर 112 की तरफ देखते हैं, तो यूनेस्को ने 800 साल पुराने रमप्पा मंदिर को विश्व विरासत स्थल वर्ल्ड हेरिटेज साइट सूची में शामिल किया है और यह किस राज्य में स्थित है? तो वर्ल्ड हेरिटेज साइट में शामिल किया है रमप्पा मंदिर को। तो ये किस राज्य का मंदिर है? ये तेलंगाना का मंदिर है। ठीक है, ये तेलंगाना का मंदिर है और ये एक सौ सॉरी तेरहवीं सदी का मंदिर है जो भगवान शिव को समर्पित है। और इस मंदिर का एक दूसरा नाम है काकतीय रुद्रेश्वर मंदिर। ठीक है, काकतीय रुद्रेश्वर मंदिर भी याद रखेंगे। पूछा जा सकता है कि काकतीय रुद्रेश्वर मंदिर जिसे हाल ही में विश्व विरासत स्थल में शामिल किया गया तो किस राज्य में है या किस भगवान को समर्पित है, किसको समर्पित है? तो ये शिव को समर्पित है, तेरहवीं सदी का मंदिर है जिसे रमप्पा मंदिर या काकतीय रुद्रेश्वर मंदिर भी कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर 113, अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन इंटरनेशनल सोलर अलायंस आईएसए में कौन सा देश जुलाई 2021 में शामिल हुआ है? तो जुलाई 2021 में जो शामिल हुआ है कौन सा देश है? तो ये स्वीडन है। ठीक है, स्वीडन है, इसको शामिल किया गया है। इसका जो अंतर्राष्ट्रीय सौर संगठन गठबंधन है, इसका जो मुख्यालय है वो कहाँ है? इसका मुख्यालय आपके भारत के गुरुग्राम में है। ठीक है, गुरुग्राम। कई बार इस तरह से इस रिलेटेड प्रश्न है वो रिपीट हुआ है, तो गुरुग्राम में है।
तो स्वीडन में, स्वीडन को हाल ही में इसमें शामिल किया गया है। क्वेश्चन नंबर 114, विदेशी मुद्रा भंडार धारक के मामले में भारत किस स्थान पर है? तो इसमें भारत कौन से स्थान पर? भारत इसमें पांचवें स्थान पर है, जबकि जो बात करें पहले नंबर की तो पहले नंबर पर इसमें चीन है। ठीक है, तो पहले स्थान पर चीन और भारत जो है इसमें पांचवें स्थान पर है। याद रखेंगे, विदेशी मुद्रा भंडार धारण धारक के मामले में भारत पांचवें स्थान पर, पहले स्थान पर चीन है। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन है, भारतीय उड्डयन सुरक्षा bureau, bureau of civil aviation security BCAS का महानिदेशक किसे नियुक्त किया गया है? तो हाल ही में इसकी नियुक्ति की गई है, तो नियुक्ति जो की गई है वो नासिर कमल को की गई है, किया गया है। नासिर कमल BCAS के महानिदेशक नियुक्त किए गए हैं। अगला क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, तो अगला क्वेश्चन देखते हैं। अलग अगला क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, कौन ड्रिंक फ्रॉम टैप पर प्रोजेक्ट शुरू करने वाला भारत का पहला शहर बना है? ड्रिंक फ्रॉम टैप का मतलब है नल से पानी पीना, ठीक है, नल से पानी, ठीक है। तो इसको जो प्रोजेक्ट है ये शुरू करने वाला भारत का पहला जो शहर है वो कौन सा शहर बना है? तो पहला जो शहर बना है वो पुरी है, ठीक है। पुरी किसका राज्य किसका है? ये उड़ीसा में है, ठीक है। तो उड़ीसा का जो पुरी शहर है वो एक पहला शहर बन गया है भारत का ड्रिंक फ्रॉम टैप के प्रोजेक्ट को शुरू करने के मामले में। अगला क्वेश्चन है 117 है, प्रतिवर्ष विश्व हेपेटाइटिस दिवस कब मनाया जाता है? तो विश्व हेपेटाइटिस दिवस है कब मनाया जाता है? ये मनाया जाता है आपका 28 जुलाई को मनाया जाता है, ठीक है, 28 जुलाई को ये प्रतिवर्ष मनाया जाता है। और इसकी जो थीम थी इस वर्ष की थी हेपेटाइटिस इंतजार नहीं करता, मतलब हेपेटाइटिस can can not wait, ठीक है, हेपेटाइटिस कैन नॉट वेट इसकी थीम थी। और हेपेटाइटिस हिंदी में हम इसको कन्वर्ट करें तो हेपेटाइटिस इंतजार नहीं कर सकता, ये इसकी थीम थी वर्ष 2021 की। अगला क्वेश्चन देखते हैं, तो अगला क्वेश्चन है, किस देश से संबंधित भारत के पूर्व खिलाड़ी नंदू नाटेकर का 88 वर्ष की उम्र में निधन हो गया? तो अर्जुन पुरस्कार विजेता हैं ये, ठीक है, अर्जुन अर्जुन पुरस्कार इनको मिल चुका है, अर्जुन पुरस्कार विजेता हैं। और ये किस खेल से संबंधित हैं? तो ये जो नानू नंदू नाटेकर हैं ये बैडमिंटन से हैं, ठीक है, बैडमिंटन, बैडमिंटन के खिलाड़ी हैं, बैडमिंटन खेलते हैं ये। और एक सौ अट्ठासी वर्ष की उम्र में हाल ही में इनका निधन हो गया है। अगला क्वेश्चन है, आनुवंशिक रूप से संशोधित गोल्डन राइस के उत्पादन को मंजूरी देने वाला दुनिया का पहला देश कौन सा बना है? तो गोल्डन राइस ठीक है, गोल्डन राइस का के उत्पादन को जो मंजूरी देने वाला दुनिया का जो पहला देश बना है वो फिलीपींस बना है। ठीक है, फिलीपींस, याद रखेंगे फिलीपींस। अगला क्वेश्चन है, किस राज्य की सरकार ने हाल ही में मिशन निर्यातक बनो नामक अभियान शुरू किया है? तो मिशन निर्यातक बनो जो अभियान है, इसको जो शुरू करने वाला जो देश राज्य बना है भारत का, वो राजस्थान बना है। ठीक है, राजस्थान जितना भी जो यहाँ से अपने विदेशों को कोई चीज़ें उत्पाद हैं, प्रोडक्ट्स हैं, उनको एक्सपोर्ट करते हैं, तो उसके लिए मिशन निर्यातक बनो एक अभियान शुरू किया है राजस्थान सरकार के द्वारा। ठीक है, सही आंसर इसका होगा राजस्थान। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में नजीम, ठीक है, हाल ही में नजीब मिकाती किस देश के नए प्रधानमंत्री बने हैं? तो हाल ही में जो नजीब मिकाती हैं वो कौन से देश के प्रधानमंत्री बने हैं? तो ये बने हैं लेबनान के प्रधानमंत्री बने हैं। ठीक है, लेबनान, नजीब मिकाती लेबनान के प्रधानमंत्री हाल ही में इनको बनाया गया है। अगला क्वेश्चन है, यूनेस्को ने हड़प्पा शहर, हड़प्पा काल के किस शहर को विश्व धरोहर सूची में जुलाई 2021 में शामिल किया? तो हड़प्पा काल का एक शहर है, ठीक है, हड़प्पा काल का एक शहर है जिसे विश्व धरोहर सूची में शामिल किया गया है यूनेस्को के द्वारा। तो ये जो है ये आपका है धोलावीरा है। ठीक है, धोलावीरा, धोलावीरा कहाँ पड़ता है? ये आपका हड़प्पा शहर है, कहाँ है? ये गुजरात में। ठीक है, गुजरात में। तो गुजरात में है ये, और गुजरात में भी रण का जो कच्छ है वहाँ तक ये रण का कच्छ, ठीक है, इसे हाल ही में यूनेस्को ने धोलावीरा को वर्ल्ड हेरिटेज विश्व धरोहर सूची में शामिल किया है। तो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन बनता है क्योंकि ये पहला है, पहला शहर है ये हड़प्पा सभ्यता से, हड़प्पा सभ्यता से जिसे यूनेस्को ने अपनी वर्ल्ड हेरिटेज साइट में शामिल किया है। तो इसलिए ये क्वेश्चन जो है अपना एक अच्छा, तो अच्छा क्वेश्चन बनता है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है। चलिए क्वेश्चन नंबर 123, किस राज्य सरकार ने दलित सशक्तिकरण योजना का नाम बदलकर दलित बंधु योजना कर दिया है? तो कौन सा, किस राज्य सरकार ने क्या है कि दलित सशक्तिकरण जो योजना है उसका जो नाम है वो दलित बंधु योजना कर दिया है। तो ये है आपका तेलंगाना राज्य के द्वारा। ठीक है, तेलंगाना राज्य के द्वारा इसको कर दिया गया। विनायक श्रीकांत प्रधान, ठीक है, विनायक श्रीकांत प्रधान को हाल ही में किस देश में भारत का उच्चायुक्त नियुक्त किया गया है? तो भारत का नया एक उच्चायुक्त नियुक्त किया गया है विनायक श्रीकांत प्रधान को। तो ये किस देश में किया गया है? तो ये तंजानिया में किया गया है। ठीक है, तंजानिया में। तंजानिया कहाँ है? अफ्रीका महाद्वीप। ठीक है, अफ्रीका महाद्वीप का एक देश है, अफ्रीका महाद्वीप का देश है एक।
चलिए क्वेश्चन 125 है, भारत और किस देश की सेनाएं युद्धाभ्यास एक्सरसाइज इंदिरा 2021 में हिस्सा लेंगी? तो एक्सरसाइज इंदिरा जो है ये किस किस के मध्य होता है, कौन किस देश के मध्य होता है? तो एक तो इसमें भारत है और भारत के साथ में कौन होता है, इसमें रूस होता है, ठीक है। भारत के साथ में इसमें रूस भी पार्टिसिपेट करता है। और ये इस बार से जो आयोजन होगा ये बारहवां संस्करण होगा और ये तेरह दिन तक चलने वाला युद्धाभ्यास है और इसका आयोजन रूस के वोल्गोग्राड में किया जाएगा। रूस के वोल्गोग्राड में इसका आयोजन किया जाएगा। याद रखेंगे कि कहाँ पर आयोजन किया जाएगा, कितने दिवसीय है और कौन सा संस्करण है। तो बारहवां संस्करण है, रूस के वोल्गोग्राड में इसको इसका आयोजन किया जाएगा जो तेरह दिन तक चलने वाला एक युद्धाभ्यास है, भारत और रूस के बीच होता है। अगला क्वेश्चन है, टोक्यो ओलंपिक गोल्ड जीतने वाली सबसे छोटे देश का रिकॉर्ड बन गया। मतलब इसमें पूछा गया कि टोक्यो ओलंपिक गोल्ड जीतने वाला सबसे छोटा देश है एक, और उसने रिकॉर्ड बनाया कि क्या जीतकर, गोल्ड मेडल जीतकर, गोल्ड जीता है उसने, और सबसे छोटा देश है, बहुत छोटा देश है, ठीक है। तो ये कौन सा देश है? ये है आपका बरमूडा देश, ठीक है, बरमूडा देश है, ठीक है, बरमूडा है। तो बरमूडा ये सबसे छोटा देश है जिसने एक रिकॉर्ड बनाया है कि उसने टोक्यो ओलंपिक में गोल्ड जीता। और इसमें भी दो, एक तो फ्लोरा डफी हैं और एक खिलाड़ी और हैं, तो उनके दो खिलाड़ियों ने इसमें भाग लिया था और दो खिलाड़ी में से एक ने जो फ्लोरा डफी हैं इन्होंने गोल्ड मेडल जीत लिया है टोक्यो ओलंपिक में। चलिए अगला प्रश्न देख देखें तो 127 है, गृह मंत्री अमित शाह ने किस राज्य में ग्रीन सोहरा वनीकरण अभियान लॉन्च किया है? तो ग्रीन सोहरा वनीकरण जो अभियान है ये किस राज्य में लॉन्च किया गया है? गृह मंत्री अमित शाह के द्वारा। तो ये जो आयोजन किया गया अभियान, इसको लॉन्च किया गया मेघालय राज्य में। याद रखेंगे मेघालय राज्य में ग्रीन सोहरा वनीकरण अभियान को लॉन्च किया गया है गृह मंत्री अमित शाह के द्वारा। चलिए अगला देखते हैं, नीचे कोई क्वेश्चन है उसका सही, उसका आंसर आ गया है नीचे। चलिए तो 128 है, हाल ही में केंद्रीय मंत्रिमंडल ने एक केंद्रीय विश्वविद्यालय की स्थापना को मंजूरी दी है, तो कहाँ पर दी है, किस राज्य में दी है? तो ये सबसे पहला तो एक केंद्र शासित राज्य है, यूटी है एक, ठीक है, जिसमें एक केंद्रीय विश्वविद्यालय के स्थापना की मंजूरी दी गई है सर केंद्रीय मंत्रिमंडल के द्वारा। तो कौन सा है? ये लद्दाख होगा, ठीक है। लद्दाख में केंद्रीय मंत्रिमंडल ने हाल ही में क्या एक केंद्रीय विश्वविद्यालय स्थापना करने की मंजूरी दी गई है। केंद्र शासित प्रदेश है ये लद्दाख। सुप्रीम कोर्ट ने सत्तानवे संशोधन अधिनियम के एक हिस्से को रद्द कर दिया है और ये सत्तानवे जो संशोधन है किस अधिनियम से जुड़ा है, मतलब जो किस किससे जुड़ा हुआ है जिसे इसको हाल ही में रद्द कर दिया गया। तो इसके बारे में देखते हैं। तो ये सरकारी समितियों से संबंधित है। सबसे पहले तो सहकारी जो समिति है, सॉरी सहकारी समितियों से संबंधित है।
सत्तानवे सत्तानवे संशोधन अधिनियम और संविधान के भाग नौ बी के हिस्से को उसने रद्द कर दिया गया है। ठीक है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है पॉलिटी के लिए, क्योंकि पॉलिटी के कोई भी क्वेश्चन या आप कहीं भी देख लें, पॉलिटी हो या ज्योग्राफी हो, कहीं ना कहीं उन प्रश्नों को करंट से रिलेट करके पूछ लिया जाता है। तो ये पॉलिटी का क्वेश्चन बनता है और करंट का भी है, तो यहाँ दोनों में ये अहम भूमिका रहेगी इस प्रश्न की कि ये कहीं ना कहीं ये प्रश्न पूछा ही जाएगा। आप इसे फाइव स्टार भी कर सकते हैं इस प्रश्न को, ठीक है, और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन बनेगा ये, तो आप ध्यान अच्छे से तैयार करेंगे। ठीक है, नोवा नो बी का जो भाग है उस हिस्से को इसने संविधान सुप्रीम कोर्ट ने रद्द कर दिया है। चलिए, भारत और इंडोनेशिया के बीच कॉर्पोरेट का छत्तीसवां संस्करण आयो, कहाँ आयोजित किया गया? ठीक है, तो ये जो क्वेश्चन का जैसे आंसर आ रहा था यहाँ पर पहले ही, तो भारत और इंडोनेशिया के बीच में होता है कॉर्पोरेट युद्धाभ्यास, ठीक है, और ये छत्तीसवां संस्करण है, इसका जो आयोजन किया जा रहा है वो इंडियन ओशियन यानी कि हिंद महासागर क्षेत्र में इसका आयोजन किया जा रहा है। आगे शायद सभी क्वेश्चन इसी तरह से आ रहे हैं। चलिए देखते हैं, वन थर्टी वन है, लंदन को निर्यात भूत जोलोकिया मिर्च, जिसे राजा मिर्चा भी कहा गया है, ठीक है, राजा मिर्चा या भूत जोलोकिया मिर्च, इसका जो संबंध है भारत के किस राज्य से जो इसको लंदन को निर्यात की गई है ये मिर्च बहुत ही तीखी मिर्च है, ये जो हम नॉर्मल मिर्च लेते हैं उससे भी बहुत ज़्यादा तीखी मिर्च है, और इसको किस राज्य के द्वारा निर्यात की गई है लंदन को, यहाँ ये क्वेश्चन पूछा गया है। तो ये नागालैंड के द्वारा इसको निर्यात किया गया है, इसका सही आंसर होगा नागालैंड। चलिए अगला क्वेश्चन है, landscape garden city of Burle Marx को यूनेस्को की विश्व धरोहर का दर्जा मिला है, यह किस देश से संबंधित है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये भी। जैसे भारत में धोलावीरा को शामिल किया गया, उसी तरह landscape garden city of Burle Marx है, तो इसको जो यूनेस्को में शामिल किया गया है, तो ये किस देश से संबंधित है? ठीक है, तो ये जो संबंधित है ये आपके ब्राज़ील से संबंधित है, ये ब्राज़ील में है, ठीक है, ब्राज़ील में का एक स्थल है, इसे वर्ल्ड हेरिटेज साइट में इसको शामिल किया गया है। 133 ओलंपिक में सबसे कम उम्र के स्वर्ण पदक विजेता मोमिजी निशिया किस देश की हैं? तो मोमियो मोमिजी जो निशिया हैं ये कौन से देश की हैं? जापान की हैं, और तेरह वर्ष 330 दिन की हैं ये, ठीक है, सबसे कम उम्र की। और इसमें और देख लेते तो ब्राज़ील की हैं एक रायसा लील हैं जो तेरह वर्ष 203 दिन की हैं, इन्होंने रजत पदक जीता है। और साथ ही जापान की हैं कूना नायाकामा, कूना नाकायामा हैं, ये 16 वर्ष की हैं और इन्होंने भी एक कांस्य पदक जीता है और ये सबसे कम उम्र की खिलाड़ी हैं जिन्होंने टोक्यो ओलंपिक में स्वर्ण, रजत या फिर कांस्य पदक हासिल किया है। तो तीनों तीनों के तीनों प्रश्न यहाँ पर इंपॉर्टेंट हैं। अगला क्वेश्चन है 134 है, वित्त वर्ष 2022 में आईएमएफ ने भारत की आर्थिक वृद्धि का जो अनुमान रखा है वो कितना रखा है? तो भारत की जो अनुमान जो आर्थिक वृद्धि है इसका जो अनुमान रखा गया 9.5 परसेंट रखा गया है आईएमएफ के द्वारा 2022 के लिए। ठीक है, तो 9.5 याद रखेंगे। अगला क्वेश्चन है, शंघाई सहयोग संगठन एससीओ के सदस्य देशों के रक्षा मंत्रियों की वार्षिक बैठक कहाँ हुई? तो रक्षा मंत्रियों की जो बैठक हुई थी संघाई संघाई सहयोग संगठन संगठन की एससीओ की, तो इसका जो आयोजन किया गया दुशांबे में किया गया, तजाकिस्तान में, तजाकिस्तान के दुशांबे में। और हमारे यहाँ से जो भारत की तरफ से जो इसमें भाग लिया था वो रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने इसमें भाग लिया था, क्योंकि रक्षा मंत्रियों की एक वार्षिक बैठक थी तो तो जनरली राजनाथ सिंह ही इसमें हिस्सा लेंगे। अगला क्वेश्चन है, an ordinary life, an ordinary life portrait of a Indian generation. ठीक है, an ordinary life portrait of an Indian generation नामक पुस्तक जो है ये किसने लिखी है? तो ये भारत के जो पूर्व चुनाव आयुक्त हैं अशोक लवासा, उनके द्वारा इस पुस्तक को लिखा गया और उन, इन्होंने हाल ही में इस पुस्तक को पब्लिश भी किया है। ठीक है, याद रखेंगे, पब्लिश भी इसको किया है। An ordinary life portrait of a Indian generation, Ashok Lavasa के द्वारा इस पुस्तक को लिखा गया है। किन शहरों को यूनेस्को द्वारा अपनी ऐतिहासिक शहरी परिदृश्य योजना के तहत चुना गया है? मतलब ऐतिहासिक शहरी परिदृश्य योजना के तहत इसको चुना गया है। हिस्टोरिक अर्बन लैंडस्केप प्रोजेक्ट के अंतर्गत भारत के दो शहर, इन शहरों को चुना गया है। तो दोनों जो दोनों शहर हैं ये कहाँ के हैं? मध्य प्रदेश के हैं, ओरछा और ग्वालियर। ठीक है, ओरछा और ग्वालियर दोनों ही मध्य प्रदेश के हैं और इनको यूनेस्को ने अपनी ऐतिहासिक शहरी परिदृश्य योजना में शामिल किया है। मतलब इन दोनों का जो देखरेख करेगा, इन दोनों के जो विकास करेगा या देख रेख करेगा वो यूनेस्को के द्वारा अब इसमें किया जाएगा। ठीक है, चलिए, दुनिया का पहला three D printed steel bridge किस देश ने जनता के लिए खोला है? ठीक है, तो पहला three D printed steel bridge है और इसको जो खोला गया है वो किस देश के द्वारा है, किस देश, कौन से देश का एक शहर है? तो एम्स्टर्डम शहर है नीदरलैंड का। ठीक है, नीदरलैंड का एम्स्टर्डम शहर है, तो इसमें इसको जनता के लिए खोल दिया गया है three D printed steel bridge को, जो दुनिया का पहला ब्रिज होगा। अगला क्वेश्चन, डीआरडीओ ने सतह से सतह से हवा में मार करने वाली, ठीक है, सतह से हवा में मार करने वाली किस मिसाइल का सफलतापूर्वक परीक्षण किया है? तो डीआरडीओ ने सतह से हवा में जो मार करने वाली है आकाश एनजी का हाल ही में इसका परीक्षण किया है, किया गया है डीआरडीओ के द्वारा। अगला क्वेश्चन है, जी ट्वेंटी पर्यावरण और ऊर्जा मंत्री की वार्ता का आयोजन हाल ही में किस शहर में किया गया? तो जी ट्वेंटी पर्यावरण और ऊर्जा मंत्री की जो वार्ता है, मतलब इनकी जो बैठक है, उसकी बैठक का आयोजन कहाँ पर किया गया? तो इसका जो बैठक की गई इटली के नेपल्स में की गई। रिपीटेड क्वेश्चन हो गया है, तो इसके पहले भी इसमें, लेकिन वहाँ पर आपको इटली ही मिल रहा है, लेकिन ये कहाँ है? इटली के नेपल्स में शहर में इसका आयोजन किया गया है। 22 जुलाई को पूरे भारत में कौन सा दिवस मनाया गया? देखिए देखिए 22 जुलाई, ये एक डेट याद रखेंगे, 22 जुलाई 1947, ठीक है। तो इस दिन क्या हुआ था? इस दिन जो हुआ था, जो भारत का जो राष्ट्रीय झंडा है, ठीक है, जो झंडा है इसको अंगीकार किया गया था, ठीक है, इसको अंगीकार किया गया था। तो राष्ट्रीय झंडा को अंगीकार दिवस मनाया जाता है, राष्ट्रीय झंडा अंगीकरण दिवस मनाया जाता है, क्योंकि 22 जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को झंडे को, राष्ट्रीय जो झंडा है उसको अंगीकार अंगीकृत किया गया था, तो इसीलिए ये दिन, ये दिवस मनाया जाता है। 142 है, भारतीय खेल सम्मान इंडियन स्पोर्ट्स अवार्ड 2019 में वर्ष का सर्वश्रेष्ठ दिव्यांग खिलाड़ी किसे चुना गया है? तो दुनिया वर्ष का सर्वश्रेष्ठ दिव्यांग खिलाड़ी जो चुना गया है वो प्रमोद भगत को चुना गया है, याद रखेंगे प्रमोद भगत। अगला क्वेश्चन है, Abu Dhabi chamber of commerce and industry, Abu Dhabi chamber of commerce and industry ADCCI के नए उपाध्यक्ष कौन बने हैं? तो इसके जो नए उपाध्यक्ष कौन बने हैं, हाल ही में इसके नए उपाध्यक्ष बने हैं, तो ये नए उपाध्यक्ष बने हैं आपके M A Yusuf Ali, M A Yusuf Ali को इसका नया उपाध्यक्ष बनाया गया है। अगला क्वेश्चन है, किस मंत्रालय ने नदी को जानो ऐप को लॉन्च किया है? तो नदी को जानो यानी कि नदी के बारे में जानकारी लेना, नदी को जानो एक ऐप है, इसको लॉन्च किया है। तो ये किसके द्वारा लॉन्च किया गया है? शिक्षा मंत्रालय के द्वारा, एजुकेशन मिनिस्ट्री के द्वारा इसको लॉन्च किया गया है, शिक्षा मंत्री के सॉरी शिक्षा मंत्रालय के द्वारा इसको लॉन्च किया गया है। टाइफून इम्फा, टाइफून इन्फा ने किस देश को प्रभावित किया है? तो टाइफून जो आते हैं अधिकतर कहाँ आते हैं? हमारे चीन सागर में आते हैं, दक्षिण चीन सागर या चीन सागर जो होता है वहाँ पर आते हैं। तो ये टाइफून है, टाइफून नाम दिया गया है इसको, टाइफून इम्फा नाम दिया गया है। तो ये कहाँ, किसने, चीन देश को इसने प्रभावित किया है। अगला क्वेश्चन है, देखिए नीचे प्रश्न का जो सही आंसर आ ही रहा है पहले से ही, तो आप इसको इग्नोर रखें अभी क्योंकि क्वेश्चन इसमें आएगा, क्योंकि पीपीटी ये जब बनाते हैं तो कॉपी पेस्ट के द्वारा ही बनाया जाता है अधिकतर, और जब प्रश्नों के सीरीज़ को हम एक स्लाइड से उठा करके दूसरी स्लाइड में डालते हैं तो वहाँ पर इस तरह से कोई क्वेश्चन आगे पीछे हो जाता है, तो वहाँ पर हम इफेक्ट देना भी भूल जाते हैं।
तो इसे इग्नोर रखें अभी, और जब क्वेश्चन आए तो क्वेश्चन के साथ में ही इसको रिलेटेड करें। चलिए 146 से क्वेश्चन है, राष्ट्रीय संयुक्त राष्ट्र के कॉप 26, ठीक है, कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज 26 जलवायु परिवर्तन शिखर सम्मेलन 2021 का आयोजन किस शहर में होगा? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है, कई बार इसके कॉप 26 से रिलेटेड करके क्वेश्चनों को पूछा गया है। तो कॉप 26 जो जलवायु परिवर्तन शिखर सम्मेलन 2021 का जो आयोजन है वो कहाँ पर किया हो जाएगा, कहाँ पर होगा? ग्लासगो, ब्रिटेन में इसका आयोजन किया जाएगा, याद रखेंगे ग्लासगो। 147 किस राज्य की सरकार, ठीक है, किस राज्य की सरकार बांस औद्योगिक पार्क का निर्माण करेगी? ठीक है, बांस औद्योगिक पार्क का निर्माण करेगी, यानी कि बैम्बू इंडस्ट्रियल पार्क का जो निर्माण करने वाली है कौन सी राज्य की सरकार है? तो ये असम राज्य की सरकार के द्वारा इसका किया जाएगा। तो सही आंसर होगा इसमें असम। टोक्यो ओलंपिक 2021 का कौन सा संस्करण आयोजित हुआ है, जो आयोजित आयोजन जिसका हो रहा है, तो ये कौन सा संस्करण है? तो टोक्यो ओलंपिक का ये बत्तीसवां संस्करण है, याद रखेंगे 32 सीजन। 148 के बाद में देखते हैं 149, जनजातीय समुदाय के उत्थान के लिए जनजातीय भागीदारी योजना को शुरू किया है। तो जनजातीय भागीदारी योजना है, इसे किसके, किस सरकार के द्वारा, किस राज्य के द्वारा लॉन्च किया गया है? तो ये होगा इसका सही आंसर होगा राजस्थान के द्वारा इसको लॉन्च किया गया है, राजस्थान ने इसको प्रारंभ किया है। याद रखेंगे जनजातीय समुदाय के उत्थान के लिए जनजातीय भागीदारी योजना को राजस्थान ने शुरू किया है। 150 क्वेश्चन है, कौन सा देश, कौन सा देश विश्व का पहला स्वच्छ कमर्शियल न्यूक्लियर रिएक्टर, ठीक है, यानी कि world's first clean commercial nuclear reactor बनाएगा। तो इस तरह के जो काम करने वाला है, कुछ ना कुछ नए काम करेगा, तो कौन करेगा? सबके दिमाग में इसका क्वेश्चन का आंसर आ ही क्या होगा। तो इस तरह के जो भी कुछ काम करेगा ना, उल्टे सीधे जैसे भी है, तो ये सारे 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 काम जो करने वाला है वो आपके एकमात्र देश है आपका चीन, ठीक है। तो सही आंसर इसका चीन होगा, चीन के द्वारा ऐसा कराया जाएगा, कोई उल्टे पुल्टे नहीं, अच्छे काम करता है चीन, ठीक है, तो याद रखेंगे चीन। तो वो 150 क्वेश्चन हमने इस सीरीज में कंप्लीट कर लिए हैं। तीसरा पार्ट है ये हमारा, और दो पार्ट हम इसके ऑलरेडी देख चुके हैं। फर्स्ट पार्ट में 1 जुलाई से लेकर के टेन जुलाई तक, और उसके बाद में 11 से लेकर के 20 और 21 से लेकर 31 तक हम इसको तीन पार्ट में कंप्लीट कर चुके हैं। 150 क्वेश्चन है, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, चाहे आप कोई भी एग्जाम देने जा रहे हैं एक बार ज़रूर देख के जाना, रिवीजन कर लेना, और साथ ही साथ कमेंट बॉक्स में भी अपनी राय हमें ज़रूर देना, और साथ ही चैनल को सब्सक्राइब कर देना। अगर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना है आपको, और साथ ही साथ अपने फ्रेंड सर्कल में जहाँ कहीं भी है सब में इसको शेयर करें।
और साथ ही साथ हमारा जो टेलीग्राम चैनल है, टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर लें। वहाँ पर अच्छे अच्छे कभी-कभी हम कभी नहीं अक्सर वहीं पर वीडियोस तो आपके नोटिफिकेशन वहाँ जाता ही है, और साथ ही साथ वहाँ पर क्विज भी हम लेकर के आते हैं करंट अफेयर का, हिस्ट्री, ज्योग्राफीज, साइंस सभी से रिलेटेड करके क्वेश्चन देते हैं वहाँ पर, और वहाँ पर आप अपनी अच्छी प्रैक्टिस कर सकते हैं। ऑप्शन के साथ में वहाँ पर पूरा क्विज होता है। तो चलिए फिर, फिर मिलते हैं अगली नई वीडियो के साथ में। जब तक के लिए धन्यवाद।